आइए दोस्तों, आज हम आपको scarf mask बनाना बताएंगे, जिसके लिए देखिए हमने ये कपड़ा ले रखा है। ये कपड़ा है देखिए, ये हमने scarf के लिए, ये देखिए इस तरीके से ये ये है करीब तकरीबन बावन सेंटीमीटर, मतलब बीस इंच से हल्का सा सवा बीस इंच है। तो ये सवा बीस इंच का चौरस पीस है ये इस तरीके से ये हमारा scarf आएगा। ये देखिए ये लास्टिक है और ये हमने पैटर्न काट रखा है जो mask बनाएंगे, और ये पेपर पेस्टिंग है और ये इसके लिए कपड़ा ले रखा है। तो कपड़े को इस तरीके से रख देते हैं साइड से, और ये देखिए इसको हमने इसको ऐसे फोल्ड करते हैं और ये हाथ से निशान लगाते हैं ऐसे करके। ये देखिए ये थोड़ा सा हमने एक्स्ट्रा ही लिया है। ये देखिए इस तरीके से इसको बिछाएंगे। और एक चीज़ ये है कि मैं इसमें निशान लगा लूँ, निशान लगाने के बाद में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये मैंने पैटर्न काटा कितने बाई कितने का है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि एक पैटर्न देखने से और एक उसका साइज़ बताने से बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है कि आपको पता रहेगा कि इतने बाई इतने का पैटर्न काटना है। अगर पैटर्न नहीं काटेंगे तो बिना पैटर्न के भी आप काट सकते हैं अगर काटना चाहें तो। देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए पैटर्न को मैं हटा देता हूँ ये। तो ये देखिए इसका नाप ये है पाँच इंच, पाँच इंच इसकी लंबाई है और पौने पाँच इंच इसकी चौड़ाई है। जो ये इस तरीके से आती है, ये चौड़ाई कहलाई जाती है, ये लंबाई में कहलाया जाता है। तो ये लंबाई पाँच इंच है, ये चौड़ाई जो है वो पौने पाँच इंच है, मतलब टोटल साढ़े नौ इंच। तो ये देखिए इसको इस तरीके से देखिए काट लेंगे, क्योंकि मैंने ये जो आपको नाप बता दिया इससे क्या है कि अगर आप चाहें तो निशान लगा के भी आप काट सकते हैं। अगर मैं ऐसे ही काट देता इसको तो आपको ये नहीं पता रहता कि आप मैं इन्होंने कितना काटा है ये। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इसमें मार्जिन उर्जन सारा रेडी है। ये देखिए ऐसे करके सबसे पहले जो है ये ही काट लें पेपर पेस्टिंग। उससे क्या है कि पेपर पेस्टिंग काटने से जो पैटर्न हमने काटा है और ये पेपर पेस्टिंग काट रहे हैं तो हमारे जो है कपड़ा ना ज़्यादा वेस्ट नहीं होता। ये देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और इसको देखिए इस तरीके से रख लेंगे ये चार तय में, क्योंकि ये डबल आता है कपड़ा। इसको भी देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके।
ये देखिए, ये जो है अभी इसमें से दो पीस उठा लेंगे, दो पीस इस तरीके से रख देंगे क्योंकि इसमें दो पीस में हम पेस्टिंग नहीं लगाएंगे। ये देखिए, ये कपड़ा देख लें, हल्का सा उन्नीस बीस का फ़र्क है बस, उल्टे सीधे का ज़्यादा नहीं है। ये देखिए, इसको ऐसे करके दोनों ये पल्ले रखेंगे और ये जो दाने वाला हिस्सा है इसको नीचे की साइड में इस तरीके से देखिए रखेंगे, क्योंकि दाने वाला अगर हिस्सा ऊपर रख देंगे आप और अगर आप प्रेस लगा देंगे तो ये सारा के सारा ख़राब हो जाएगा और प्रेस में चिपक जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से हमने प्रेस पहले ही गर्म कर रखी थी। इस तरीके से प्रेस को पहले हल्का सा रखें और उसके बाद फिर पूरी प्रेस रख दें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक ही बार में ऐसे करके हम प्रेस रख देते हैं और पेपर पेस्टिंग सही करके बैठती नहीं है तो वो जो है ख़राब हो जाती है। ये देखिए इस तरीके से अब ये इस तरीके से ये चिपक गया आराम से। इसको इस तरीके से रख के एक सिलाई में यहाँ पे इस तरीके से लगाऊंगा, देखो इस तरीके से, और इसी तरीके से ये दूसरे वाले पल्ले में भी ऐसे करके मैं ये सिलाई लगाऊंगा। और ये लास्टिक है, इस लास्टिक को मैं छः इंच इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से ये छः इंच में काट लूँगा ये। ये देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए इस सिलाई को मैं लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे करके यहाँ पे सिलाई पक्की कर देंगे और ये सिलाई लगाएंगे देखिए, और एक सिलाई ये भी इस तरीके से लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद में एक सिलाई देखिए ऐसे करके लपकी हम इसके ऊपर लगा लेंगे इस तरीके से। इससे क्या है, ये लपकी सिलाई जो लगा लेते हैं इससे ये है कि ये एकदम फिनिशिंग से बैठ जाता है, इस पर प्रेस लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये जॉइंट होता है तो इसको मजबूती भी मिल जाती है इस तरीके से, क्योंकि डबल सिलाई हो जाती है। ये देखिए ऐसे करके ये लगा के, और ये देखिए इस तरीके से हम ऐसे करके और इतना एक पैर का इधर मार्जिन लेके ये हम लास्टिक लगा देंगे। जो ये लास्टिक है देखिए इस तरीके से, क्योंकि लास्टिक ये इस तरीके से लगा लेते हैं तो ये हम जब सिलाई लगाएंगे ना तो ये गुम हो जाएगी, तो ये इसमें कच्चा नज़र नहीं आएगा। नहीं तो कई बार क्या होता है कि अगर नहीं लगाएंगे ऊपर से लगाएंगे तो कच्चा नज़र आएगा। तो कई बार तो जैसे ये तो सॉफ्ट वाली इलास्टिक है, और अगर हार्ड वाली होती है ना तो कई बार वो छुपती है, तो अगर इस तरीके से गुम होगी तो ये चुभेगी नहीं। और ये जो मैं आपको एक चीज़ और बताऊँ, ये मैंने छः इंच लास्टिक काटी है इसलिए क्योंकि ये सॉफ्ट वाली है। अगर आप हार्ड वाली लगाते हैं तो उसको आपको ज़्यादा लेना पड़ेगी, सात इंच के करीब लेना पड़ेगी। तो ये देखिए, ये इस तरीके से इसको इस तरीके से देखिए हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे नीचे की साइड से, देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे आके इसको इस तरीके से देखिए पक्का कर देंगे। अब ये पक्का कर दिया तो ये गुम हो गई है यहाँ पे, और लास्टिक को भी मतलब मजबूत भी हो गई है अगर हमने पक्का कर दिया यहाँ पे। और ये इस तरीके से देखिए ये नोक पे बिल्कुल सही तरीके से घुमा के सिलाई इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इसको भी हम यहीं पर लास्टिक पे पक्का कर देंगे, ज़्यादा नीचे नहीं ले जाएंगे क्योंकि पलटने में फिर थोड़ी सी दिक्कत होगी। और ये भी लास्टिक पे देखिए इस तरीके से, और ये इसको देखिए काट देंगे। काटने के बाद में ये नोक है इनकी, यहाँ से ये मार्जिन काटेंगे और ये देखिए ऊपर की साइड से हल्का सा मार्जिन इस तरीके से देखिए छाट देंगे। और ये हल्के से दो कट यहाँ पर मार देंगे इस तरीके से, क्योंकि ये सही तरीके से बैठ जाएगा। ये देखिए इसको अब इस तरीके से देखिए पलटेंगे, ये देखिए आराम से ऐसे, क्योंकि ये जगह कम होती है और इसको पलटना होता है, कहीं जल्दबाजी करेंगे तो हो सकता है कि ये कहीं से कपड़ा फट जाए या लास्टिक वगैरह ज़्यादा ज़ोर से करेंगे तो टूट जाए। तो इस तरीके से देखिए आप निकालेंगे आराम से, बड़े आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए ये इसको यहाँ पे आप खींच लें, देखिए ये बिल्कुल पक्की लब हो गया। और इसको भी देखिए इस तरीके से खींच लेंगे। ये देखिए ये इसकी नोक है, इस नोक को इस तरीके से देखिए ऐसे बना लेंगे। अगर आप चाहें तो इसको प्रेस से भी आप फोल्ड कर सकते हैं, मगर ऐसा कोई वो नहीं है कि प्रेस ही होना चाहिए, क्योंकि प्रेस के बिना भी इस तरीके से आप बना सकते हैं, प्रेस ना हो तो भी। ये देखिए इसको इस तरीके से, अब ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे पकड़ के और यहाँ से ऐसे करके देखिए सिलाई लगाएंगे ये, और ये नीचे वाला हिस्सा है, ये देखिए इसको इस तरीके से देखिए, ये देखिए इसको, ये नीचे वाला हिस्सा है इसको इस तरीके से, क्योंकि ये जो नीचे वाला हिस्सा है ये वैसे भी उसमें scarf में दब जाना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे इस तरीके से पक्का करके ये उतार देंगे। तो ये देखिए ये mask इस तरीके से ये अपना रेडी हो गया है। तो इस mask को देखिए इस तरीके से आगे रख लेता हूँ। तो ये जो है इसको मुझे चारों तरफ से देखिए फोल्ड करना है। तो ये उल्टे सीधे का ध्यान रखें, वैसे इसमें इतना ख़ास नहीं है, फिर भी देखिए है हल्का सा उल्टा सीधा। अगर इसमें उल्टा सीधा नहीं है तो आपको वैसे काटने की ज़रूरत नहीं है। अगर इसमें उल्टा सीधा होता है तो ये काटना पड़ता है, वो किस तरीके से काटेंगे वो भी मैं आपको दिखा दूँगा। ये देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे, ये देखिए यहाँ पे। और अगर आपके पास में पीको की मशीन है तो आप इसको पीको भी कर सकते हैं, फोल्ड ना करके पीको कर लेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपके पास में पीको की मशीन नहीं है तो आप उसको इस तरीके से देखिए ये फोल्ड कर लेंगे, ये बड़ी आसानी से ऐसे फोल्ड हो जाएगा। ये देखिए ऐसे करके आप अपने सूट के साथ की मैचिंग का बना सकते हैं, क्योंकि कपड़ा होना चाहिए थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है, एक रुमाल के भर का कपड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा लगता है। ये देखिए इस तरीके से अभी हमने इस तरीके से ये चारों तरफ से फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड करने के बाद में देखिए इसका हमें करना क्या है वो मैं आपको देखिए बताता हूँ। देखिए जैसे ये है, अब इसको हमें इस तरीके से देखिए ये रखना है, मतलब ये दो ढाई इंच के करीब इस तरीके से बड़ा रखना है एक और एक छोटा रखना है। तो क्योंकि इसमें उल्टा सीधा देखिए इतना दिख नहीं रहा है, मगर फिर भी इसमें है उल्टा सीधा, तो इसको देखिए उल्टे सीधे कपड़े में आप इसको ऐसे करके काटेंगे यहाँ से, देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से काटेंगे। और ये देखिए ये सीधा उल्टा है तो ये वाला सीधा है, देखिए ये सीधा वाला नीचे की साइड में और ये जो छोटा वाला पीस है इसको इस तरीके से ऊपर की साइड में, ताकि ये नीचे वाला दिखे। देखिए अब इसको क्या करना है, यहाँ से हमें ये बीच सेंटर का देखिए ये, ये कट लगा लेना है ऐसे करके, और ऐसा ही ये कट जो है देखिए इसमें लगा लेंगे। कट लगाने के बाद में देखो ये एक छोटा वाला पीस ये ऊपर रखा है और बड़ा वाला नीचे। अब इसमें हमें mask लगाना है देखिए इस तरीके से, तो इसको इस तरीके से उठाएंगे, ये वाला पीस जो है छोटा वाला ये ऐसे हटा देंगे देखिए इस तरीके से, और इसको हम यहाँ से देखिए इस साइड से ही ऐसे करके लगाएंगे। ये देखिए ये सेंटर है और ये कट है इस तरीके से। ये देखिए ऐसे करके ये देखिए इसको हम ऐसे करके काटेंगे और ये धागे ज़रूर काट लें। ये देखिए इस तरीके से। अब ये mask हमारा आ गया। अब ये जो छोटा वाला है जो ऊपर रहेगा इसको हम इस तरीके से देखिए, अब इसको ऐसे करेंगे, जो हमने ये देखिए कट लगा रखा है, ये कट को इस कट से देखिए इस तरीके से मिला देंगे। ये देखिए इस कट को इस कट से इस तरीके से मिलाएंगे और ये जो है यहाँ से भी देखिए इस तरीके से इसको ऐसे करके एक पैर की सिलाई हम इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि ये और होता है तो इसको ज़्यादा अगर इधर एक आध पल्ला खिंच जाएगा तो छोटा बड़ा हो जाएगा, इस चीज़ का ख़ास तरीके से ध्यान रखें। और ये लास्टिक है, इसको भी इस तरीके से खींच लें। ये देखिए इस तरीके से ये ये देखिए, ये देखिए इसको भी हल्का सा ये इस तरीके से खींचेंगे, ये पूरा आ जाएगा। ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे इसको पक्का कर देंगे देखिए इस तरीके से। और ये पक्का करके ये कोना देखिए इस तरीके से काट देंगे और काटने के बाद में देखिए इसको ऐसे करके प्रेस लगा लें या नखून से ही इसको ऐसे करके सेट कर दें। देखिए ये देखिए इसको इस तरीके से। अब ये छोटा वाला देखिए ऊपर आ गया और बड़ा वाला जो है वो नीचे चला गया, तो ये डबल फ्रिल में आ गया। अगर आप चाहें तो इसको कंट्रास्ट करके भी बना सकते हैं, एक कलर अलग लगा सकते हैं, दूसरा वाला अलग लगा सकते हैं। और ये इस तरीके से देखिए ये पक्की लब हो गया अंदर। तो ये देखिए ये इसको इस तरीके से आप लगाएंगे mask को, ये mask लग गया। और mask लगाने के बाद में आप ये scarf जो है देखिए इस तरीके से ये पीछे बांध सकते हैं, ये इस तरीके से। तो ये यहाँ पे आप बड़े आसानी से और बड़ी अच्छी तरीके से इस तरीके से ये बना सकते हैं। आप पार्टी में भी जा सकते हैं, वैसे भी आजकल जो मौसम चल रहा है तो उसके लिए भी बहुत अच्छा है। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.